देश तक्सीम तो पहला जडियां आखरी चोना होयां सी गियां चर्दे पंजाब ची ओधे ML बने सी गियां ते देश तक्सीम तो बाद लेंदे पंजाब दे चीफ मनिस्टर बने बहुत किस्से ने उन्ना दे चर्दे पंजाब दे नाल चाहे ओ किस्सा सियासा दा होवे जां फिर लोका देनाल तालुक दा किस्सा उन्ना दे खांदान दी दुश्मनी दा होवे ते जां फिर खांदान बनलो आबाद दिक शेहर दा खांदान दान ता ओहो नवाब ममदोट दा है पर जिन्ना दे किस्से ते जात मारांगी ओने ममदोट दे नवाब इफ्तिकार हुसैन खान मलिक खैरोदीन खांद कसूरिया एनन दे पूर्वज पट्टी सी गे पट्टी राजपूत शिर्शा रहन दे सी ते पंद्रव सो वी दे नेड़े तेड़ी इस खांदान दे दो परवार गगूते नलू एनननु दिल्ली सल्तनत दे आखरी सुल्तान इब्राहिन खान लो दी उननने एनननु कसूर दे वेच्च ती हजार एकड़ पुम्मी दीती कई पिंडबाद एननने कीते जे में हरी की बेतु ते दो नोला मगेरा बाद विच्च एहे मुसल्मान बणके एसे खांदान दे निजामुदीन खान उननना दी उस दे कुझ रिष्टे दाराने अठारा सो ब्यासी दे विच्च हत्या कर दिती मार दिता उनननों उस्त बाद उस दे प्रा कुतब देन खान कसूर दे मुखी बने 1807 विच्च महरादा रंजी सिंग ने कसूर जितले आ ते कुतब देन खाननू सातलुज दे दखन विच्च ममदोटनू अपने कोल रखन दी इजाजत दे दिख्थी नवाब नू जेड़ा बंगला महरादा रंजी सिंग ने अलाट किता से ओ आज भी है फिरोर पूर्चे बंगले दिया कंदा ते कुतब मंजल शब्द खुद्या होया है उस बंगले विच्च पीर नूर शा वली दी मजार भी है कुतब दीन दा निका नवाब लाहूरू दी ती दे नाल होया सी ते ओदेकर जमालो दीन खान ते जलालो दीन खान पैदा होया उन्हा ने उस बंगले दा ना रख्या सी कुतब मंजल मम्दोट हाउस अठारा सो एकतीच कुतब दीन नू उस दे बतीजे फती उद दीन ने जंगीर दे ओदे तो हटा दिता ते कुझ समय बाद अमरे सर्च उनदी मौत होगी फिर ओदा दिता गया जमालो दिन हुन गल करदे हां के इस खांदानों नुवाबदा खिताब केवे मिले हां दर असल जमालो दिन ने मुदकी ते फिरोजशाच दी जेडी लडाई होई सी उस दुरान बरतानिया हकूमत दी खिलाफत कीती सी ते ओदर ओदर खालसा सैनान ने हमले दुरान ओणनानों समर्थन दी पेशकश कीती इस मदद दे बदले अठारा सो अड़ताली बिच ओणनानों अपनी जदाद अपनी कोल रखन दी आग्या दे दीती ते नाली नवाब दा खिताब भी दित्ता ओदे नाल नवार जयनानों फिर की होया के नवाब ते राजदा दुर उपयो करन दा दोश लग्या जाच होई ते नवाब तो अठारा सो प्रचौन जाद विच जड़ी शक्ती सी ओख खोली ते बाद विच बाद विच ममदोट फिरोर पूर जिले दा हिस्सा बढ़ किया फिर एननानू ममदोट दा खिताब की मिलिया गल कर लिये जलालोद दीन दी जिनानू पांज अक्तूबर अठारा सो चौठ नू पारत दे गवर्नल जर्नल ने ममदोट दे खिताब देनाल नवाज जया सी ते जमालोद दीन नू एक मानेद मजिस्ट्रेट बनाया सी उस दे खिताब ते जैदाद संजड़ी ओहो नजामोद दीन को चली की एसे खांदान दे चोथे नवाब दे सब तो वड़े पुतर सन जेड़े मतलो ओन्ना दा जनम होया सी गा 1906 दे विच लहौर चो होया सी ते ना रख्या सी नवाब इफ्तिखार हुसैन खान जेड़े लेंदे पंजाब दे पहले मुखमंत्री बने सन इनन वाबा ने जित्ते होर कम कीते ने उत्ते ही उनने एक शेर भी आबाद कीता सी ओ शेर है जलालाबाद पहला सिरसा ते फिर फिरोर पुर जिले दा ते होन फाजल का जिले दी तैसील है दास्तान बड़ी खूब सूर्त है ते रोचक भी ए जिड़ा शेर है जलालाबाद एहे नवाब ममदोर दी राजधानी सी ते नवाब कुतब दीन दे पुतर जलालुद दीन खान दे नाते आबाद है ममुल्ली जी एदे ते वी जात मार ली है नवाब ने आठारा सो असी दिविच दाना मंडी ते दो वड़े दरवार जे लाई सी जिड़े बजार ने खास करके चार बजार बामनी बजार बगगा बजार रेलवे बजार ते थाना बजार राणी मेल भी सीगा पीर बाबा खाकी शादी मजार भी लेंदे पासे बाबा बबर शादी मजार उत्तरवल शेरशा वली दी मजार ते दखनवल बाबा बकर शादी मजार ते जित्थे गांदी नगर एत्थे नवाब दी कचैरी लग दी हुंदी सी अगर रेलवे स्टेशन वाल जाईए ता इस शड़क ते ममदोट स्टेट दा आफिस सी गा जिड़के उन्नी सो साथ से दे बिच बनाया गया सी फिर एत्थे चलदी रही है ममदोट रियासत दी कचैरी जित्थे दक्का बस्ती है एत्थे वी नवाब दी कचैरी लग दी हुंदी सी अलिशान दफ्तर सी उस वक्त ते नवाब दी जड़ी कोठी सी खूबसूर्थ कोठी वड़े अकार दे कमरे खुले ते हवादार राणी तलाब भी ते एक तैखाना भी जिड़ा राणी तलाब सी गा तक्रीबन 25 फुट चौड़ा सी 70 फुट लंबा ते 6 फुट डूंगा सी गा उहु गल करदे हां बोधले देनाल वैर दी सियासी भी ते जमिनी टैक्स दी भी गल इस तरह हैं के जड़ो बोधला मुसलमान फाजल का इलाके दे विच आके अबाद हुई शुरुवात विच उन्ना दा कुत्तबुद देन खान देनाल जगडा चल पया उस दी मौत 1831 होगी ते बाद विच उन्ना दा पुत्तर नवाब जादा खान बहादर खान उन्ना देनाल जगडा चलेया पर उस दी मौत 1888 विच होगी बोदले मजबूत हो गई ते उन्नी फर्वरी उन्नी सो ब्याली नू जदो इस इलाके चे तुफान आया से उदो बोदले दा पिंड आल सिगा ते बुरी तरद तबाह हो गया उस तो बाद बोदले उथो उठके होर्थां ते अबाद हो गई उस थानू उन्नाने बहक बोदलादा ना दिता शुरू शुरू देविच अमीर मुसल्मान येस पेंड देविच आई जदो के आहल पेंड दे गरीम मुसल्मान आबादी सी जड़ी ओ उत्थे इवास की अंत की होया के बोदले नू जगीर्दा जड़ा मालकाना हक सी 1888 दे विच मिल गया अदालत दे रही हुन गल आ गई सरहदा दी एक सरहद नवाब बहावल पूर दी ते दूजी ममदोट दी गल नवाब ममदोट दी है इस करके इन दी गल ज्यादा कर दी है एक दुजे ते निगार अखन लई बनाया गया सन एहे सरहद छोटे-छोटे किलटा भी आख सर देया पर मुझबूत ताके हमला होवे ता कुजी भी गड़ेना जिते शेदो किया ओते सी नवाब ममदोट दी सरहद ते 84 पिंड भी वैसे उस वक्त पिंडानू चाक आख देशन बुजुर्गानू तो आज भी याद है कई बुजुर्गनी जिड़े एस गल्दी गवाई पर देने के नवाब ममदोट पिंडान दे विच्च पक्का गुर्धवारा नैसी बनाओं देन्दा हाँ कच्चा गुर्धवारा साइब बनाओं तो मनामीनी करदास बोधले आंदे नाल ता नवाब जिड़ा ममदोट दा उनना दी शुरुवात तो ही नहीं बनी सी टैक्स दा रोलार अप्पा सी ना उनना देनाल मुड़के स्यासाद दा पंगा कल 1945 छाली दी है जदो फिरोरपोर जनराशीट तो मोहमदन रूरल तो चोना हो यह ओदो दो नवाबादी टक्कर सी एक नवाब इफ्तिखार हुसैन खान ते दुझे दुझे मिया मुहमद सर्वर बोधला चंगी टक्कर सी पर रोला रोला सी कुछ नकली वोटा था एहे मामला सर खिजर हजात तिवाना तक भी पुझे आ कई दिन हाल चल ते चर्चा हुन्दी रहे पर वोटा पोल हो गिया फिर की होया के नवाब ममदोट जित गे ओ नवाब जेड़े लेंदे पंजाब दे पहले मुख मंत्री बने ते मिया मुहम्मद सर्वर बोधला दा की बने आ ओवी MLA बने ते बने कदो ओदो जदो नवाब ममदोट लेंदे पंजाब दे मुख मंत्री बने सिगे पाकिस्तान दे विच नवाब बोधला उथो जित गे चोन पाक पतन तो चंगी सियासत की 32 माने नवाब ममदोट लेंवी पूरा ना कमाया पर पर उन्नी सो उन्नतर दे विच ओहो फौथ हो गई रावल पिंडी दे 4G फाउंडेशन हास्पताल विच बाकी बाकी रहेगे ओन्ना दे पाए पूर्णया दे कुझ पल ते ओहो यादा जेडियां हिंदुस्तान विच वी ने ते पाकिस्तान विच वी कर दो देडियां हिंदू